Welcome to exam Tak. आज है 23 नवंबर और 23 नवंबर 2020 से बनने वाले सभी मोस्ट इंपोर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन भी बताऊंगा, जिससे आपको Current Affairs के साथ साथ स्टैटिक्स जीके पूरा इंप्रूव हो जाएगा। एंड साथ में आपको मैप से भी अच्छे से समझाऊंगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो पूरा वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ आपको Telegram पर मिल जाएगी, ज्वाइन कर लेना, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। पहला क्वेश्चन कौन सा है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा आपके एग्जाम के लिए। हाल ही में किस राज्य ने इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना की शुरुआत की है? तो अभी इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना ये है क्या, पहले तो आप लोग ये समझ लीजिए। इसमें क्या होगा, जब महिला दूसरे बच्चे को जन्म देगी तो उसको आर्थिक सहायता के रूप में छह हजार रुपए की आर्थिक सहायता दी जाएगी सरकार के द्वारा, ठीक है ना। तो यही है इंदिरा गांधी मातृत्व पोषण योजना, जिसको अभी शुरू किया है राजस्थान की अशोक गहलोत सरकार ने। ओके, तो अभी अशोक गहलोत सरकार के बारे में और आपको क्या याद रखना है, इंदिरा रसोई योजना क्या आपको याद है, ये राजस्थान सरकार ने शुरू की थी। आठ रुपए में भरपेट भोजन की योजना थी इंदिरा रसोई योजना। इसके अलावा मोक्ष कलश योजना जो है वो भी राजस्थान सरकार ने शुरू की थी हरिद्वार यात्रा के लिए। इसके अलावा अगर बात की जाए राजस्थान की तो राजधानी क्या है, जयपुर है राजधानी, हाईकोर्ट है जोधपुर में। प्रेजेंट टाइम में राजस्थान के गवर्नर कौन है, तो कलराज मिश्र है प्रेजेंट टाइम में राजस्थान के गवर्नर। राजस्थान के पहले राज्यपाल कौन थे, गुरुमुख निहाल सिंह जो है वो थे राजस्थान के पहले गवर्नर, ठीक है ना। इसके अलावा अगर बात करें मैप से, मैं आपको थोड़ा सा राजस्थान के बारे में बता दूं। ये राजस्थान जो है ये इंडिया का सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से राज्य है। अगर बात की जाए 2000 से पहले, तो 2000 से पहले मध्य प्रदेश सबसे बड़ा था, लेकिन जब उससे छत्तीसगढ़ अलग हुआ तो उसके बाद राजस्थान सबसे बड़ा बन गया। 1070 किलोमीटर का बॉर्डर जो है ये पाकिस्तान के साथ शेयर करता है। चार जिले बनते हैं, श्री गंगानगर, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर। ये चार जिले जो हैं ये लगते हैं पाकिस्तान बॉर्डर से। एंड इंडिया पाकिस्तान बॉर्डर को क्या कहते हैं, रेड क्लिफ लाइन कहते हैं, इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। इसके अलावा अगर बात करें सांभर लेक कहां पर है, तो सांभर लेक जो है राजस्थान में है। एंड अगर बात की जाए सवाई माधोपुर में कौन सा इंपोर्टेंट नेशनल पार्क है, तो रणथंभौर नेशनल पार्क। इसके अलावा अलवर में सरिस्का नेशनल पार्क, कोटा में जो दर्रा नेशनल पार्क। एंड अगर बात की जाए भरतपुर में केवलादेव घना राष्ट्रीय अभ्यारण्य, जैसलमेर बाड़मेर में कौन सा डेजर्ट नेशनल पार्क। तो ये राजस्थान के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं जो कि आपको इंपोर्टेंट याद रखना। अभी स्टेच्यू ऑफ पीस का उद्घाटन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहां पर किया था, तो वो राजस्थान के पाली में ही किया था स्टेच्यू ऑफ पीस का, ठीक है ना। इसके अलावा माउंट आबू की अगर बात करें तो राजस्थान में स्थित है। अरावली पर्वतमाला जो है राजस्थान के बिल्कुल बीच में से जाती है, राजस्थान को दो हिस्सों में बांटती है। थार का रेगिस्तान जो है सबसे ज्यादा कहां पर है, तो वो राजस्थान में ही है। ओके, चलिए नेक्स्ट बात करें सेकंड क्वेश्चन की, ये भी इंपॉर्टेंट वाला क्वेश्चन रहेगा, इसको तो आप मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी पॉइंट याद रखना है। हाल ही में आयोजित g-20 शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता सऊदी अरब ने की है, तो इसका कौन सा संस्करण था, इंपॉर्टेंट है g-20 सम्मेलन, ठीक है ना। g-20 के बारे में पहले तो मैं आपको यह बता दूं, इसकी स्थापना कब हुई थी, तो 1999 में हुई थी, ठीक है ना। 1999 में जो है g-20 की स्थापना हुई थी।
एंड इसमें 20 देश है। इंपोर्टेंट सभी देशों के 20 नाम जो है एक बार आपको याद रखने, मेन मेन देश हैं वो तो आपको याद ही होंगे, तो आप लोग एक बार इन सभी देशों के नाम ध्यान से जरूर से सुनेगा। Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Germany, India, Indonesia, Italy, Japan, Korea, इसके अलावा मैक्सिको, रशिया, सऊदी अरब जो कि सऊदी अरब में 2020 में हुआ है, इसके अलावा South Africa, Turkey and United Kingdom, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूरोपियन यूनियन। यूरोपियन यूनियन जो है ये एक संघ है, ये भी जो है इस g-20 शिखर मतलब इसमें मेंबर है, इंपॉर्टेंट याद रखना, ठीक है ना। यूरोपियन यूनियन जिससे अलग कौन हुआ, तो अभी ब्रिटेन उससे अलग हुआ। अभी जो है यूरोपियन यूनियन में 27 ही देश हैं, ओके। इसके अलावा अगर बात करें g-20 शिखर सम्मेलन की, तो पहला शिखर सम्मेलन इंपॉर्टेंट याद रखना 2008 में हुआ था। कहां पर हुआ था? 2008 में हुआ था। एंड कहां पर हुआ था? वॉशिंगटन यूएसए में हुआ था। अगर बात करें लास्ट टाइम 2019 में जापान में हुआ था एंड अभी 2020 में हुआ है सऊदी अरेबिया में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुआ है because of Covid nineteen. 2021 में इटली में होगा, वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन 2022 वाला बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 2022 में पहली बार जो है नई दिल्ली में आयोजित होगा g-20 का शिखर सम्मेलन, ओके। तो अब ये जो है 2020 में हुआ, इसका संस्करण कौन सा था? तो ये पंद्रहवां था g-20 शिखर सम्मेलन, जिसमें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हिस्सा लिया और डोनाल्ड ट्रंप ने भी हिस्सा लिया, ठीक है ना, जो कि हार चुके हैं। तो अभी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, ये जो है पंद्रहवां शिखर सम्मेलन था g-20 समूह का। चौबीसवां कौन सा था? अभी हाल ही में मैंने आपको बताया था, मालाबार जो एक्सरसाइज हुई वो चौबीसवीं थी, जिसमें भारत, यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया ने हिस्सा लिया था। चलिए नेक्स्ट बात का थर्ड क्वेश्चन की। हाल ही में तुंगभद्रा पुष्करम महोत्सव किस राज्य से संबंधित है, जिसका हाल ही में जो है स्टार्टिंग हुआ है ये तुंगभद्रा पुष्करम महोत्सव, जिसकी शुरुआत किसने की है? तो आंध्र प्रदेश के सीएम जगनमोहन रेड्डी ने की है। तो ये जो है किस राज्य से संबंधित है? आंध्र प्रदेश में तुंगभद्रा नदी के किनारे कुरनूल जिले में मनाया जाता है, ठीक है ना। तो तुंगभद्रा नदी के किनारे कुरनूल जिले में, आंध्र प्रदेश की राजधानी भी है कुरनूल। आंध्र प्रदेश की तीन तीन राजधानी अमरावती, विशाखापट्टनम और कुरनूल। आंध्र प्रदेश के प्रेजेंट टाइम में गवर्नर कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन गवर्नर है। तुंगभद्रा जो नदी है उसके किनारे हम्पी शहर है एंड हम्पी शहर के बारे में मैंने आपको कल बताया था कि इस एरिया को जो अलग करके इकतीसवां जिला बनाया जाएगा कर्नाटका विजयनगर जिला, ठीक है ना। ये मैंने आपको कल के वीडियो में बताया था, देख लेना। अब पुष्कर की अगर बात की जाए, मैंने ऐसे ही वर्ड पकड़ लिया है, तो पुष्कर कहां से संबंधित है? पुष्कर राजस्थान से संबंधित है, जहां पर विश्व का एकमात्र ब्रह्मा जी का मंदिर स्थित है पुष्कर में, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें चौथे क्वेश्चन की। हाल में अमेरिका के नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बिडेन ने किसे अपनी पत्नी जिल बाइडेन की पॉलिसी डायरेक्टर नियुक्त किया? तो अभी जो पॉलिसी डायरेक्टर किसे नियुक्त किया है, ये इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये इंडियन है, ठीक है ना। इंडियन कौन है? माला अडिगा जो है ये भारतीय मूल की अमेरिकन है, इसीलिए जो आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है। तो माला अडिगा को जो अभी पॉलिसी डायरेक्टर नियुक्त किया है जो बिडेन ने अपनी पत्नी जिल बाइडेन के लिए। अभी जो है जो बिडेन किस पार्टी से संबंधित है? डेमोक्रेटिक पार्टी से संबंधित है। रिपब्लिक थे डोनाल्ड ट्रंप एंड वो हार गए। अभी जो बिडेन जो है अमेरिका के नए राष्ट्रपति बनने वाले हैं। वॉशिंगटन है अमेरिका की राजधानी, मुद्रा है यूएस डॉलर। चलिए नेक्स्ट बात करें पांचवें क्वेश्चन की। हाल ही में एनसीआर में सार्वजनिक परिवहन प्रणाली के लिए 500 मिलियन डॉलर के लिए भारत सरकार ने किसके साथ ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किया? तो 500 मिलियन डॉलर 500 मिलियन यूएस डॉलर जो अभी लाया जाएगा Delhi Meerut rapid rail system के लिए, ठीक है ना। रैपिड रेल प्रोजेक्ट जो है ये दिल्ली और मेरठ के बीच में चलेगी ट्रेन। एंड इसके लिए जो है अभी एनसीआर रीजन में, क्योंकि सार्वजनिक परिवहन प्रणाली को सुधार करने के लिए अभी 500 मिलियन यूएस डॉलर का समझौता किया है। तो ये किसके साथ किया है? ये एनडीबी के साथ किया है। एनडीबी क्या है? अब आप लोग सोच रहे होंगे ये नया कौन सा आ गया। वर्ल्ड बैंक तो सुना होगा, 1945 में स्थापना हुई थी वॉशिंगटन डीसी में एंड डेविड मालपास अध्यक्ष है। एडीबी भी आपने जरूर से सुना होगा। एडीबी कहां पर है? तो ये मनीला फिलीपींस में 1966 में स्थापना हुई थी। आईएमएफ भी वॉशिंगटन में, ये 1945 में स्थापना हुई थी। क्रिस्टीना जॉर्जियावा जो है वो इसके अध्यक्ष है। लेकिन एनडीबी क्या है? न्यू डेवलपमेंट बैंक। कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था ब्रिक्स जो शिखर सम्मेलन है उसने ये बैंक बनाया है। कब बनाया? तो 2014 में बनाया है। इसका हेडक्वार्टर कहां है? तो शंघाई चाइना में इसका हेडक्वार्टर है। मार्कोस ट्राइजो जो है वो इसके प्रेजेंट टाइम अध्यक्ष है। एंड भारत ने हाल ही में इसके सदस्य के विस्तार की भी सहमति बताई थी, क्योंकि अभी जो इसमें सिर्फ पांच ही मेंबर देश हैं जो कि ब्रिक्स शिखर सम्मेलन में आते हैं, ठीक है ना। तो अभी जो न्यू डेवलपमेंट बैंक के बारे में आपको इंपॉर्टेंट याद रखना, 500 मिलियन डॉलर की समझौता हुआ है। फ्रेंड्स, जो Current Affairs के वीडियो होते हैं ये आपके सभी एग्जाम्स के लिए, Delhi police, SSC, banking, railway, PCS, air force, navy, इन सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो डेली Current Affairs का वीडियो जरूर देखें। वीडियो देखने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए। चलिए नेक्स्ट बात करें छठे क्वेश्चन की, निम्न में से कौन सा दिवस इक्कीस नवंबर को मनाया गया? तो अभी इक्कीस नवंबर को कौन सा दिवस मनाया गया? World fisheries day and world television day, ये दोनों ही दिवस जो है इक्कीस नवंबर को मनाए गए। दोनों ही दिवस के बारे में आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। वर्ल्ड फिशरीज डे जो है, विश्व मत्स्य दिवस जो है, ये मनाया गया इक्कीस नवंबर को। अगर इसकी बात की जाए तो दो हज़ार सत्रह में ही शुरू हुआ था, यानी कि अभी जो चौथा ही दिवस है दो हज़ार सत्रह से हर वर्ष मनाया जा रहा है। And world television day, world TV day, ये कब मनाया जाता है? तो ये भी इक्कीस नवंबर को मनाया जाता है। एंड नाइनटीन नाइनटी सेवन से शुरू हुआ। अब इक्कीस नवंबर को ये डे क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इक्कीस नवंबर नाइनटीन नाइनटी सिक्स को जो है पहला विश्व टेलीविजन फोरम आयोजित हुआ था वर्ल्ड लेवल पर। उसी के बाद जो है नाइनटीन नाइनटी सेवन से हर वर्ष मनाया जा रहा है वर्ल्ड टेलीविजन डे। इसके अलावा मैंने ऑप्शन में डाला है श्रमिक डे, इंटरनेशनल लेबर डे। तो लेबर डे कब मनाया जाता है? एक मई को मनाया जाता है लेबर डे। तो इसी तरह से मैं अब आपको ऑप्शन में कुछ अलग तरह के डे डालता रहूंगा ताकि आपको कुछ और भी अच्छे से याद होता रहे, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट बात करें सातवें क्वेश्चन की, राष्ट्रीय नवजात सप्ताह कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय नवजात सप्ताह ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है पंद्रह से इक्कीस नवंबर के बीच में हर वर्ष मनाया जाता है। अब ये राष्ट्रीय नवजात सप्ताह क्या है? शिशु मृत्यु दर को कम करने के लिए राष्ट्रीय नवजात सप्ताह मनाया जाता है हर वर्ष, ठीक है ना। और भारत में इसको जो है स्वास्थ्य मंत्रालय मनाता है। प्रेजेंट टाइम में स्वास्थ्य मंत्री कौन है? डॉक्टर हर्षवर्धन प्रेजेंट टाइम में स्वास्थ्य मंत्री है। अगर बात करें एक से सात सितंबर, यानी कि सितंबर के पहले सप्ताह में कौन सा सप्ताह मनाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बना था पिछले बार एग्जाम में एसएससी के। तो यहाँ जो है राष्ट्रीय पोषण सप्ताह जो है वो मनाया जाता है सितंबर के पहले सप्ताह में, राष्ट्रीय पोषण सप्ताह। चलिए नेक्स्ट बात का आठवें क्वेश्चन की, हाल में किस राज्य के कोहिमा में उत्तर पुलिस स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है? तो अभी आईएसओ सर्टिफिकेट मिलने वाला ये जो है नागालैंड राज्य में स्थित है, कोहिमा के पास में। तो इंपोर्टेंट याद रखना कहां पर है, नागालैंड में स्थित है। नागालैंड से संबंधित आपको क्या याद रखना, हॉर्नबिल महोत्सव कहां से संबंधित है, तो वो नागालैंड से संबंधित है, जो कि इस बार जो वर्चुअल रूप से होगा ऑनलाइन तरीके से। तो अभी आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है नागालैंड के। नागालैंड की राजधानी क्या है, कोहिमा है राजधानी। नेफ्यू रियो है प्रेजेंट टाइम में सीएम एंड गवर्नर कौन है, आर एन रवि नागालैंड के प्रेजेंट टाइम में गवर्नर है। बारह जिले हैं नागालैंड में। किस देश के साथ बॉर्डर शेयर करता था, म्यांमार के साथ ये बॉर्डर शेयर करता है नागालैंड। चार स्टेट म्यांमार के साथ बॉर्डर शेयर करता है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर और मिजोरम। चलिए नेक्स्ट बात करें नाइन्थ क्वेश्चन की। हाल में किस राज्य ने 2025 तक बायो इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य निर्धारित किया है? तो अभी 2025 तक बायो इकोनॉमी बनाने का लक्ष्य किस राज्य ने निर्धारित किया है, ये क्या है, कर्नाटक राज्य ने। अच्छा, 2025 को देखकर आपको कुछ और याद आ रहा है, भारत ने 2025 तक टीबी मुक्त होने का भी जो है संकल्प लिया है, यानी कि टीबी हारेगा देश जीतेगा। 2025 तक भारत टीबी मुक्त होना चाहता है, जबकि विश्व स्तर पर 2030 का यह टारगेट रखा गया। तो 2025 तक बायो इकोनॉमी इंपोर्टेंट याद रखना, कर्नाटक राज्य से संबंधित है। कर्नाटक हुबली तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट याद रख लीजिए, विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म बनने वाला है। श्री सिद्धुरुद्रा स्वामी जी के नाम पर उस स्टेशन का नाम भी बदल दिया है। बेंगलोर है यहाँ की राजधानी, सीएम है येदियुरप्पा एंड गवर्नर कौन है, वजुभाई वाला जो है वो है प्रेजेंट टाइम में कर्नाटक के गवर्नर। कर्नाटक में अभी हाल में इकतीसवां नया जिला बना है, वो भी आपको इंपॉर्टेंट एग्जाम के लिए बनेगा। चले नेक्स्ट बात करें दसवें एंड आज के लास्ट क्वेश्चन की। कौन कौन सा प्लेटफॉर्म एलपीजी बुकिंग, यहाँ पर एलपीजी वर्ड आएगा, तो एलपीजी बुकिंग के लिए जो है देश का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म कौन सा बना है अभी जो है, यानी कि पेटीएम जो है ये बन गया है, यानी कि पेटीएम पर जो है सबसे ज्यादा एलपीजी की बुकिंग आई है। अब एलपीजी के बारे में आपको कुछ बता दूं, लिक्विड पेट्रोलियम गैस ये इसकी फुल फॉर्म है, और इसमें कौन सी गैस होती है, ठीक है ना। तो इसमें जो है अगर बात की जाए इसमें तो ब्यूटेन और प्रोपेन होती है इसमें, ठीक है ना, ब्यूटेन और प्रोपेन। इसके अलावा अगर बात की एलपीजी जब लीक होती है तो उसमें से दुर्गंध जो आती है उसमें कौन सी गैस होती है, तो मरकप्टॉन जो है उसके कारण वो दुर्गंध आती है एलपीजी में। ये आपको एलपीजी के बारे में याद रखना। इसके अलावा हंड्रेड परसेंट घरों तक एलपीजी पहुंचाने वाला पहला राज्य कौन सा है, वो है हिमाचल प्रदेश। अगर बात करें पेटीएम की तो अमित अय्यर है प्रेजेंट टाइम अध्यक्ष, संस्थापक है विजय शेखर शर्मा, हेडक्वार्टर है नोएडा यूपी में एंड स्थापना हुई थी दो हज़ार दस में। नोएडा यूपी में जेवर एयरपोर्ट बन रहा है, ज्यूरिक एयरपोर्ट के साथ समझौता क्या है, कल मैंने आपको Current Affairs में बताया था। तो फ्रेंड्स यही थे पूरे दस सवाल। अब मैं आपको कल के सवाल का आंसर देता हूं, आज का क्वेश्चन पूछता हूं। कल मैंने क्वेश्चन पूछा था विजयनगर जो है कर्नाटक का इकतीसवां जिला बनने वाला है। मोस्टली स्टूडेंट ने पूरा डिटेल में लिखा, मैं आपको भी बोलूंगा जितनी ज्यादा आपको डिटेल पता हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, लेकिन कमेंट जरूर से कीजिए। अब आज का क्वेश्चन कौन सा है, तो दो हज़ार बीस में बुकर पुरस्कार से किस देश के डगलस स्टुअर्ट को सम्मानित किया है। इनके उपन्यास का नाम भी लिखे, इनके देश का नाम भी लिखे, और बुकर पुरस्कार के बारे में अगर आपको पता है, कल के वीडियो मैंने आपको बताया तो था, क्विज लगी है, अगर आपने Telegram पर वो नोट्स पढ़े हैं तो आपको जरूर से पता होगा। पूरी डिटेल कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।